दोस्तों king ने कर दिया king मूवी का ऑफिशियल अनाउंसमेंट। भाई साहब ऐसी उम्मीदें नहीं थी <laughs> नहीं थी। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका, स्वागत है आपका भाई इंडिया की मस्ट हाइप मूवी जिसका कुछ भी नहीं आया था भाई साहब, इवन अनाउंसमेंट भी नहीं हुआ था कि हाँ इस तरीके की कोई मूवी आ रही है। दोस्तों शाहरुख खान, मतलब आप लोग कह सकते हो कि यार लास्ट टाइम मुझे लगता है कि दोस्तों उनकी मूवी डंकी की शूटिंग अभी तक ख़त्म हो गई थी। एक साल से वो आ, मतलब कोई मूवी के दोस्तों शूटिंग नहीं किए हैं, नहीं किए हैं। और ऐसे में गाइज़ यहाँ पे शाहरुख खान के फैंस बिल्कुल ही गाइज़ पगला गए हुए हैं और वो कह रहे थे कि यार कुछ अच्छी मूवी, कोई गजब तरीके की मूवी शाहरुख खान को साइन करना चाहिए, कुछ out and out action movie, कोई ऐसी मूवी जिसको देखने के बाद फैंस पगला जाएं। हालांकि शाहरुख खान ने दोस्तों ये कारनामा करके दिखाया है भाई साहब, डंकी, जवान, पठान ऑलरेडी दोस्तों ब्लॉकबस्टर मूवीज़ हैं। उसके बाद शाहरुख खान को थोड़ा वक्त लेना था और उन्होंने लिया और कह सकते हैं कि बिल्कुल सही जो स्क्रिप्ट है उसके ऊपर हाथ आजमाया। तो गाइज़ यहाँ पे शाहरुख खान ने फाइनली खुद से, हाँ गाइज़ खुद मुंह से बोल रहे हैं भाई मूवी का टाइटल का नाम। और गाइज़ यहाँ पे शाहरुख खान ने क्या बोला है बेसिकली गाइज़ हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे। इंटरेस्टिंग वीडियो लाइक सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको ऐसे ही और वीडियो मिलते रहें। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. दोस्तों यहाँ पे मैं कुछ भी बोलूँ, मैं अपने वर्ड्स क्या ही गाइज यहाँ पे बोलूँ, मैं यहाँ पे खुद king खान के वर्ड्स आपको सुना देता हूँ, बस कॉपीराइट ना आ जाए तो आप लोग सुनिए।
It. The next film that I'm doing, King, I have to start working on it, lose some weight, stretch a little.
तो गाइज आपने देखा ना कि ये शाहरुख खान दोस्तों जो LOCARNO Film FESTIVAL में जब गए थे तो उन्होंने गाइज काफ़ी कुछ बोला, यही नहीं कि अपनी मूवी के बारे में, इवन दोस्तों उन्होंने इंडिया इन मतलब यहाँ पे इंडिया बोल रहा हूँ, साउथ वर्सेस नॉर्थ इंडिया जो गाइज यहाँ पे होता है, ये लोग जो Bollywood साउथ करते हैं, इस डिबेट के ऊपर गाइज शाहरुख खान ने अपना स्टैंड जो रखा है, ये हेटर्स को एक खड़ा तमाचा है दोस्तों। जो कह सकते, जो कहते थे साउथ है, साउथ देखेंगे हम लोग, सिर्फ साउथ, बाइकॉट Bollywood, या फिर कुछ लोग कहते हैं ना अभी भी कि Bollywood ही है सबसे ऊपर, साउथ को भगाओ। तो गाइज यहाँ पे इसके ऊपर शाहरुख खान ने अपना स्टैंड क्लियर किया है। तो अगर यहाँ पे आपने शाहरुख खान का ये जो इंटरव्यू देखा है तो इस पर शाहरुख खान साफ तौर पे कह रहे हैं कि मेरी अभी जो आने वाली है नेक्स्ट मूवी वो king है और इसकी शूटिंग भी शुरू होने वाली है और इसके लिए उनको गाइस थोड़ा वेट भी लूज़ करना होगा। तो शाहरुख खान ऑफिशियली क्लियर कर दिया है दोस्तों उन्होंने कि वो king मूवी ही कर रहे हैं। और हमने जो आपको रिसेंटली में ये अपडेट दिए थे कि नवंबर से king मूवी की शूटिंग शुरू हो जाएगी, वो बिल्कुल ही सच अपडेट था। और गाइस शाहरुख खान कह सकते हैं कि इसकी शूटिंग वैसे king मूवी की जून जुलाई से करने वाले थे, लेकिन गाइस में भी कुछ इशू के वजह से शाहरुख खान ने नहीं किया। कुछ रिपोर्ट्स कह रहे हैं कि सुजॉय घोष से एक बार फिर से स्क्रिप्ट लिखवाया गया है भाई यहाँ पे शाहरुख खान द्वारा। लेकिन गाइस यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं तो ये गाइस सुजॉय घोष एक एक्शन पैक ब्लॉकबस्टर दोस्तों लिख रहे हैं। और ये जो गाइज स्क्रिप्ट है इसको शाहरुख खान ने दोस्तों सुना तो उनको बहुत इंटरेस्ट इंटरेस्टिंग दोस्तों वो स्क्रिप्ट लिखा लगा और कहीं ना कहीं थोड़े चेंजिंग कराने के बाद शाहरुख खान ने दोस्तों स्क्रिप्ट को डन कर दिया है। बाकी गाइज यहाँ पे अगर हम लोग दोस्तों और एडिशनल आपको जो यहाँ पे अपडेट है वो बताएं तो guys Shahrukh Khan wanted to do certain type of age centric film since past छः से साल। ए सेंट्रिक फिल्म दोस्तों उनको करनी थी, a centric film. Sujoy Ghosh narrated me to an idea और I love and how we are coming with King. जी गाइस यहाँ पे जो सुजॉय घोष है उन्होंने गाइस उनको कुछ आइडियाज़ दिए और उनको बहुत पसंद आया। आपको बता दूं कि भाई शाहरुख खान सुजॉय घोष के साथ कई movies as a production house के तले दोस्तों उनको उनके साथ काम कर चुके हैं, तो उनके जो गाइस आइडियाज़ है वो शाहरुख खान को काफ़ी पसंद आते हैं। कई बार वो पैसे लगाते हैं, लेकिन इस बार शाहरुख खान ने खुद को दांव में लगाया है। इस मूवी में अभिषेक बच्चन के साथ ही साथ शाहरुख खान की बेटी होने वाली है। इवन अभी अभय वर्मा जो मुंजिया मूवी में दोस्तों स्टार थे उनको भी कास्ट कर लिया गया है। ये सब न्यूज़ ऑफिशियल है, कोई हम लोग हवाबाजी नहीं कर रहे। तो गाइज़ यहाँ पे इस तरीके का कुछ सीन, इस तरीके का कुछ सिनारियो। बाकी गाइज़ अगर हम लोग कुछ आपको एडिशनल अपडेट बताएं, शाहरुख खान ने आखिर इन जो साउथ वर्सेस Bollywood है उसके ऊपर अपना जो जो स्टैंड रखा है, क्लियर किया है, क्या वो बोलते हैं। तो गाइज़ यहाँ पे शाहरुख खान का सीधे तौर पे कहना है कि ये जो रीजनल मूवीज़ हैं हमें ये ऐसा नहीं इनको देखना चाहिए, मतलब ये सब इंडिया की मूवी है और बस ये जो बैरियर है बस लैंग्वेज का है, नहीं तो हम लोग सब इंडियन हैं। तो मुझे साउथ की मूवीज़ एज अ जो उनके क्रिएटिव क्रिएटिव गाइज वो होते हैं, कितने वो क्रिएटिव लोग होते हैं, उनकी स्टोरी जड़ से जुड़ी हुई होती है। मतलब गाइज यहाँ पे वो मतलब जितने भी डायरेक्टर हैं वहाँ के लोग जितने भी हैं उनकी अपनी एक स्टोरी दोस्तों वो ले लेके लेके आते हैं और बहुत खूबसूरत वो उनकी स्टोरी होती है। जी गाइस यहाँ पे कह सकते हैं कि इनको शाहरुख खान ने वेरी टैलेंटेड कहा है और ये as a larger than life movie बनाने में काफ़ी ज़्यादा गाइस आगे हैं, शाहरुख खान खुद कह रहे हैं। और यहाँ पे वो साउथ और Bollywood नहीं बल्कि सीधा इंडियन फिल्म इंडस्ट्री दोस्तों कहाँ कहाँ बैठ के वहाँ बैठ के दोस्तों कह रहे हैं लोकार्नो। तो अपने आप में दोस्तों ये एक बहुत बड़ी बात है, नहीं तो लोग शाहरुख खान की मूवी पठान को ये कह के बाइकआउट कर रहे थे कि ये Bollywood है, कबाड़ा वुड है, कराची वुड है, पता नहीं क्या क्या गाइस बोलते थे। लेकिन शाहरुख खान ने दोस्तों यहाँ पे कह सकते हैं कि इंडियन फिल्म इंडस्ट्री का दोस्तों साथ दिया है और उन्होंने ये जो बातें बोली हैं ये कहीं ना कहीं गर्व की बातें हैं और कहीं ना कहीं दोस्तों मुझे लगता है कि सभी स्टार को यही सोचना चाहिए और जो फैंस हैं उनके बीच में जो दूरी बची बनी हुई है ये ख़त्म हो। और अब अगर मान के चलो कि ट्रिपल आर में अजय देवगन थे, बहुत अच्छी कमाई हुई। कल्कि में अमिताभ बच्चन, दीपिका पादुकोण, हिंदी सर के जो गाइज इलाके के जो स्टार हैं वो थे तो बहुत अच्छी कमाई हुई। और जैसे कि जवान में आपने देखा कि कैसे विजय सेतुपति नयनतारा थी, तो मुझे लगता है कि ऐसे मिलजुल के रहना चाहिए। अगर एक साथ मिलजुल के रहेंगे तो हम भी हॉलीवुड के अवतार टाइप के गाइज कलेक्शन कर सकते हैं। क्या कहना है बताओ, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।